मतलग इनको हर हाल में कटना तैब था इनका हर हाल में ये इतना बड़ा चड़यांतर है मेरे दोस्तों मेरे कम कहे को ज्यादा समझना आने वाले समय में ये सारी बाते मीडिया में आपको मिल जाएंगी ये सिरफ धर्मांतरण तक की बात नहीं हैं ये इस देश की सुरक्षा के साथ में बहुत बड़ा खिलवाण खोने वाला था 2002 में एक फिल्म आई थी नाम था आखे अमिता बच्चल अक्षे गुमार अरजुन परेश्रावल सुश्मिता सेंड कुछ याद आया मेरे दोस्तों द्रिश्टी बाधित नेत्र विहीन लोगों से बैंक डकैती यह प्लॉट था फिल्म का याद कीजिए यह प्लॉट था उस फिल्म का दो हजार दो तक्रिबन उन्निस बीस वर्ष हो गए हैं सवाल यह है कि क्यूं इस काजी जहागीर और मुहम्मद उमर ने सिरफ और सिरफ चुन चुन के मूख और बधिर बच्चों को अपना टार्गेट बनाया धरम परिवर्थन करने के लिए संभवत यह हो सकता था कि किसी भीड भरी बाजार में किसी भीड भरी जगह में इनको फिदाइन की तरह इस्तेमाल करते फिदाइन मतलब एक जैकेट पेना करके और यह बेचारे बोल नहीं सकते यह चहाते भी किसी सुरुक्षा एजेंसी को किसी को बताना नहीं बता सकते रिमोट कंट्रोल किसी और के पास होता और यह इशारों से भी किसी को बोलते यह अपनी छाती खोल के समान दिखाये थे कि हमें इस तरह इस्तेमाल किया जा रहा है तो सामने जो सिक्यूरिटी वाले होते धाएं धाएं मार देते मतलब इनको हर हाल में कटना तैथा इनका हर हाल में यह इतना बड़ा शडियंतर है मेरे दोस्तों मेरे कम कहे को ज्यादा समझना आने वाले समय में यह सारी बाते मीडिया में आपको मिल जाएंगी साइबर सिपाई भगवान जानता है मा और महादेव इस बात के गवाएं कोई नाम की चाहा नहीं है लेकिन यह अंदर सेकड़ों को लेके फटते यह सिरफ धर्मांतरन तक की बात नहीं है यह इस देश की सुरक्षा के साथ में बहुत बड़ा खिलवार खोने वाला था आप मेरे पुराने वीडियो देख लीजिए मेरे 25 वीडियो आपको मिलेंगे जिसमें मैंने का है दो हदर 24 से पहले इस द पुलिस विभाग, आईबी, खुफिया एजेंसी, ग्रह मंत्राले, उनकी रिपोर्ट्स क्या कहती है, मीडिया क्या कहता है, मुझे जो इशारा आपको देना था मैंने दे दिया और मैं नमन करता हूँ हाद चोड़के, हर उस गुमनाम सिपाही को जो बेचारा ठीक से यहा साइबर सिपाई का उपर का दस और नीचे का नभ है, वो ऐसे सब लोगों की सहयता में जाता है, हो सकता है कोई फिल्मी स्क्रिप्ट ऐसी ही बना दे, मैं सिर्फ फिल्म की स्क्रिप्ट बता रहा हूँ, आज के इस केस से कोई लेना देना नहीं या बाकि आप लोग कुछ स्क्रिप्ट भी समझिएगा, कोई फिल्म की स्क्रिप्ट ऐसी भी बना दे, कि जब बच्चे टार्गेट किये जा रहे थे मूख और बधिर, तो उनी बच्चों में कोई बच्चा या बच्ची मूख और बधिर बनाके सेट कर दी, जिसका धरम परिवर्तन होने दिया, ने बताया, दो हजार दो की आखे फिल्म के पैटरन पे वहाँ पे बैंक लुटवाया था, यहां पूरा देश लुटवाने की तैयारी संभफत है हो सकती थी, कुछ भी हो सकता था, एक हजार की ये फोज बना करके, मैं आशा करता हूं आने वाले दिनों में, शायद पे बात सामने आएगी, तो पूरे देश के पैरो तले जमीन निकल जाएगी, दो हजार दो की आखे फिल्म याद कीजिएगा, उस फिल्म का प्लॉट याद कीजिएगा, नेतर भी हिन लोगों से जैसे बैंक लुटवाया था, यहां सिरफ और सिरफ मूख और बधिर बच् सकते, इनको फिदाईन जैकिट पहना दी जाती, इनको भीड़ भरी जगह में छोड़ दिया जाता, यह बेचारे चाहा करके भी किसी अधिकारी को नहीं बोल सकते थे कि जी हमें बटने के लिए यांपे बेजाए, और यह कहीं अपने बटन खोलके, अपने शेर्टे खोलक सेक्यूरिटी वाले तो उस दिरिश्य को देखके सोचते कि जिहादी सामने से चोलोती दे रहे कि आगया में बटने के लिए, इस सीन को विज्वलाइज कीजी अपने दिमाग में लुपिन वास कोले तो अपने फुल्वामा में हमला हुआ था जी उसमें हमला करने वाला जगति था बोख बदिर था इसको सुनाई ने दिया और इसमें गाड़ी के जाड़ी चक्राई और उगोसे बलास हो गया जे तो मोक बदिर बच्चे को इसना अगत्ठा की आगया ग वाँ अलफा जो मैंने बात बोली अलफा यही चीज आपने मेरा रोम रोम रिजे से इतना प्रसंद किया क्योंकि यह प्रसंद होने की बात नहीं है लेकिन हाँ आज हमारे देश की सुरक्षा एजेंसियां जब इस बात पर मोहर लगाएंगी जब यह चांच होकर के सब है के सामने तस्वीर सारे टीवी चैनल्स पे चल रही है लेकिन नीचे का जो खेल है फिदाइन हमने वाला उसको समझना पड़ेगा यह बहुत बड़ा टार्गरता है मैं फिर से रिपीट करता हूँ शायद इस विशे पे हम दुबारा कभी लाइब चर्चा नहीं करेंगे हम जितने भी केस आपके सम्मुख लेकर क्या आते हैं अंडरकवर वाले उनमें मैं पहले ही एपिसोड में कहता हूँ कि इसके बाद में नहीं आएंगे चाहे वो तीहाड जिल में पारे की कहानी हो चाहे वो तीहाड जिल में अभी जैश्रीराम के नारे की बात हो तीहाड को दाड़ी काड़ती चच्चा को पीट दिया जैशी राम का नारा बुलवा के और आप याद कीजिए इस पूरे प्रकरन से पांच दिन पहले मैंने कहा था कि इशारों को समझो कुछ बड़ा होने वाला है है ना झाल